नमस्कार बीकी बीजेनेसर ये चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बनाएंगे टोइलेट और और वह भी दो रो माटिरियल के माधियम से एसीडी सलदी और कास्टिक सुड़ा ये दोनों रो माटिरियल बहुत ज्यादा क्लीनिक होता है समझवा गया इसका छमता इतना होता है कि ये किसी भी दाग धब्यकों बहुत यसानी से छुड़ा सकता है मतलब उसे सफाई कर सकता है और इसमें हम थोड़ा डालेंगे साल्ट जिससे मैंने पिछले वीडियो मा आप लोगों से पहले भी बताया है लेकिन आप मानके चलिए मैं आपको एक बार फिर बता दे रहा हूँ देखिए अगर हम detergent powder या liquid detergent में साल्ट का यूज नहीं करेंगे तो उसमें यह होगा कि इसका जो जाग है वो कपड़ों से जल्दी छूटेगा नहीं लेकिन आप toilet cleaner बना रहे हैं तो toilet cleaner में जाग बहुत ही असानी से छूटे जाएगा लेकिन मैं अपना अनुगाँ बता रहा हूँ कि इससे जो नमक होता है साल्ट यह अभी एक किलिनिक प्रोडेक्ट है समझ में गया तो उसमें अगर थोड़ा सा भी अगर जैसे पीला उला धबाए तो उसे साल्ट बहुत यसानी से सफाई कर देगा और इसे बनाना भी बनाएंगे कैसे तो आपको बस वही जैसे लिक्विट डिटर्जेंट बनाते हैं उसी तरीके सापको बनाना है इसमें हम इसलिए से लिक्विट का युज़े नहीं करेंगे क्योंक हमें बहुत ज्यादा ज्याब की तो जरूरत है नहीं समझ मागे आतो देखिए 900 गराम हम डेंगे वाटर द्यान से सुनिएगा 900 गराम वाटर लेंगे 100 गराम लेंगे 80 गराम अध्याद करेंगे और साल््समाइट करेंगे 10 घरां मेसं साव डर्प कियोंकि तुल्ट क्लिएन को आप हाथ हो से डाइलेट छुएंगे नहीं हुआ सब्सक्रट के शेelt आप उसे बोटल से गीडा कर और उसे पर से क्लिए डोरस को इसे की जे को डाकंकर शुएंगे तो देखिए एसी डिसलरी अगर आप बड़े लेबल पर लेते हैं जो इसका 226 लिटर का आता है ड्रम तब आपको थोड़ा सस्ता रेट मिल जाएगा अब वो देखिए कई रिट का आता है 100 रुपय का आता है 80 रुपय का आता है उससे और उपर भी होता है उससे और कम भी होता है छेत्र छेत्र का भी होता है कि कहां पर आप मंगा रहे हैं फूटकर आप लेते हैं जैसे 10 कजी 5 कजी लेते हैं या जो 50 कजी का गैलन आता है तो वो भी थोड़ा सस्ता पढ़ता है फचास केजी का गैलन, लेकिन और आप एकदम फुट कर लेते हैं तो आपको डेड़ सो दो सो रुपए केजी तक रेल अपना पढ़ जाता है, पकड़ा गया, जिससे आप अगर फुट कर लेते हैं दस के जी पांस के जी तो आपको 200 तक आपका पढ़ जाएगा डेड़ से 200 रुपए तक तो आप उसी हिसाब से अपना बलगा लिजीगा आपके छेतर में किस रेट का या मिल रहा है और यह और कास्टिक सोडा बात किया जाएद कास्टिक सोडा भी आपको 60-70 रुपए के जीर आप से मिल जाएगा फुटकर में ठोक पर तो आपको और सास्ता मिल जाएगा तो चलिए हम बनाते हैं सबसे पहले हमने वाटर ले लिया अगर आपको इसमें कलर एड़ करना है तो आप कल सबसे पहले हम क्या करेंगे हम लेंगे कास्टिक सूडा कास्टिक सूडा हम इसमें पुड़ा ज्यादा मत्रा में अट करेंगे करेंगे कास्टिक सूडा काप जब भी उचके रहा तो मगलब से मुपनमास के जब लगा लिए कास्टिक सूडा को आपको अच्छी तरह से मिला लेना है और अब हम इसी में साल्ट को आट करेंगे समझना गया एसी डिसलरी हम बाद में आट करेंगे बाद में तो देखिए आप और हमने साल्ट की इसी में आट कर दिया और आपको अच्छी तरह से मिला लेना है अब आपको इसे चार से पांच घंटे के लिए रख देना है जिससे बढ़िया से ठंडा हो जाए क्योंकि आ आप गर्व में ही अगर डाल देंगे सीटी सलरी तो फट भी सकता है लेकिन मैं अब आप वीडियो बना रहा हूं तो इतना टाइम तो है नहीं कि अब मैं इसे ठंडा करूं तो हम इसमें डायरेट्थी एसीटी सलरी आइड कर देंगे इस तरीके से देखिए देखिए फट गया ना मेंने झुका ओई हुआ तो आपको कोई भी काम करना है सब्रस करना है समस्वा किया मैं आपको बताने के लिए ऐसा किया देखिए तो दूदफट का षारा निकाला जाता है उसी तरीके से अब और ध्येम देखिए फट गया अब अब हम इसका यूच कैसे कर सकते हैं मान लिजिए बहुत चांस आप बना रहे हैं और आपने ऐसा लापरवाई किया तो अब हम इसका यूच कैसे करेंगे इसका यूज हम कर सकते हैं तो देखें टोलेट टोलेट साफ करने में इसका यूज कर सकते हैं वेसे इसका यूज बहुत ज्यादा नहीं होगा तो अब हम बनाते हैं दूसरा अपना जबर के साथ इसी तरीके से फटता है तो अब हम इसमें लेंगे वाटर अगर आपको ततकाल ही बनाना है तो मैं उसका भी आपको पाय बता दे रहा हूं अगर आपको एकदम पूरंती बनाना है आपको पास टाइम नहीं है रुकने के लिए तो आप इस तरीके से बना सकते हैं आपको दो बरतन लेना है समझा गया इस तरीके सब बनाएंगे तो नहीं भटेगा पहले में आपको आइट करना है कास्टिक सोडा वैसे आप यह मान के चलिए कि अगर टाइम आप देंगे चार-पांच घंटा तो सही रहेगा आपके लिए बढ़िया रहेगा फटेगा नहीं अब इसमें आपको अच्छी तरशी से मिला जेना है अच्छी तरह मिलाने के बाद में अब आपको इसी डिसलरी भी अच्छी तरह ऐसे मिला लेना है कि कि अच्छी तरह मिला अच्छी से चास्छी तरह मिलाना है लिओ कर दो लिये कर सोची तैना। लिए कर पूंगा विप यो सब अगाय Leah मैं औरुम का σब85 नहाँ देखे, मिल चुका है बढ़िया से, आपको इसे बहुत इच्छी तरह से मिलाना है देखे, मिल गया, अब आपको इसी में थोड़ा थोड़ा करके आपको यह कास्टिक सोडा के घुल को आइट करना है देखे, इस तरही के से देखे, अब यह नहीं फटेगा देखे, अब यह नहीं फटेगा और इसमें आपको थोड़ा सा साल्ट एट कर देना है देखे, तो यह आपका बढ़िया क्वार्टी का टोईलेट किलिलर बन जाएगा समझना गया? तो आप इस तरीके से बना सकते हैं देखे, एकी तो फट गया है अब इसका तो कुछ नहीं होसकता आप इससे बहुत कर सकते हैं, टोऊलेट, टोऊलेट, आपकर च amor कर सकते हैं मैय जैसे बाधरों मतरों मैरी आप उसे असानी से उसके फर्स को साह कर सकते हैं उसके अलामा इसका और कुछ नहीं हो सकता है समझ भागया तो आपको यह ध्यान देना है कि चार से पांच घंटे के लिए आपको रखना ही है यही आपके लिए सही रहेगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों में सेर करें वीडियो देखने के लिए धन्वार नमस्कार